कि नमस्ते दोस्तों कैसे आप लोग सब आज में आई हूँ गाउ में तो आज गाउ के आपके रुठिंग दिकाती हूँ पहले शुरू करते हैं मंदिल सही देख सकते हैं मंदिल के सुगोब पूजा हो गई है मेरे सासने सब सुगोब उठके पूजा विजा कर लिये हैं तो चलो नमस्कार करके शुरू करते हैं आज कर देख सकते हैं हमारा मंदिर है घर है यह तो चलो गारन दिखाते हैं हम दिखा देते हैं चलो आभी देख सकते हूं चिकुका यह लगाया है इतना सारा देख सकते हूं यह अमरूत का पेड़ है यह दो तीन आमरूत के पेड़ लगे हैं गाउ में कितना सारा लगाए गाउ में मेरे सास असुर्द दोने लोग रहते तो उन्होंने सब यह कर लिया गाडन का पेड़ है देख सकते हैं इतने सारे लिंबू लगे हैं देख सकते हूं लिंबू बहुत सारे लगे अभी छोटे हैं लीऐ देख सकते हैं सितापड है इदर बहुत सारे लगाये हैं हमारे सास सब्सुर्द ने अंदर चलते हैं है से फूल लगे हैं बहुत सारे फूल है शुब सुसुब पूजा होते पूजा में चढाया जाते फूल हैं कोciones झालैष्क हो पर लगी है देख सकते हैं देखें कि मैं इसकी भी रशी पीडाल दूंगा अभी मिर्ची की देख सकते हैं अधे सब्सक्राइब बहुत सारा है जाओं के फूल पीले फूले देखे अभी न उरात्री चल रही है तो पस्प्ते काइज उपर अम्रूत कितने सारे लगें हैं देख़ां कहां। रखाइंगे आप लोको काओ न कीसे निकालते हैं किस तरीके से निकालते हैं पस्तुर्ण कि निकाल रहे हमारे को गाव में देना के लगड़े से बहुत बढ़े हैं नीकाल 음 की जैसे हने कवह नीकाल रहे है है Red को नमक और मिर्ची लगाखें मज है आपको देख रहा होगा कैमेरा में देख सकते हो गाइज यह देखिए कितना बड़ा पपिता है और यह देखिए कितना बड़ा शीता फल है और यह देखिए एक और हमने आपर तोड़ लिया है देखिए अब हम इसको पकाएंगे एक पेपर में रैप करके रख देंगे तो अच्छे से पक जाएगा फूल जो हम बगवान को चड़ाते हैं वही फूल है देखें गाउ में आये हैं तो सब्जी सोचे क्या बनाए तो देखें तुरी आई है कितनी सारे बड़े-बड़े तुरी निकाल देते हैं दिखाते हैं आपको कैसे निकालते हैं इसको देखें गाउ में ऐसे होते हैं कितना उपर और पेड़ गया है देख सकते हैं कि अगदम देशी तो यह देखें यहां पर है तो री देखें कितना बड़ा है यह देखिए यह देखिए कितना बड़ा है और गाउ में युगा देखिए चलिए इससे भी तोड़ लेते हैं यह देखिए कितनी बड़ी तोरी निकली है इसके आज हम सबजी भी बनाएंगे और यह सब नाचरल हमने इधर गाउ में ही उगाया है आप देख सकते हैं सब नाचरल ही यहां पर हमने उगाये हैं पूरा घर के सामने गाडन बनाया है और गाडन में जो पेड़ है वो चारो तरफ फैले हुए हैं और अभी देख रहे हैं कि बाकी जगह पे कहीं और तो जगह नहीं हो गया है अब यह देखे कितने बड़ी है निकली है और बिल्कुल नाचरल है हमारे घर से ही है देखिए तो यहां से पूरा यह तोरी का है जो पेड़ है और फिर यहां से यह पूरा बीन्स का है बीन्स तो अभी यहां पे फिलाल लगे नहीं है यह देखिए अभी लगेंगे थोड़ी दिनों की बाद ने तब आपको अलग से इसका रेस्पी बना के दिखाएंगे तो चली अभी चलते हैं यहां से कि यह देखिए कितनी मूटी तोरी है चली कहीं और पी है कि देखते हैं यह देखिए इधर एक छोटी वाली है इसको भी निकाल लगते हैं यह देखिए देख सकते हो जब तक हम तोड़ रहेते हैं सब सब चली के डिःते हैं तब तक मेरे सास में देख सकते आप सास में रहते हैं तो देख सकते हैं जब तक हम तोड़ रहते तब तक इन्हुने नाष्टय के यह कर दिया है इधर तो प्याज कात लिया है तमाटर मिर्ची और यह में टेकाल home आज हम बनाएंगे फिर नाश्टे के लिए में आएगी सब्सक्राइब दिखाएंगे आप इसकी बना के तो रहे कि देखिए कि यह आगी आप को देखो तेल गरम अब जीरा जैसे तड़केगा हम डालेंगे उसमें प्याज प्याज से प्राइकर के ले लेते हैं इसमें डाल देते हरे मिर्चे में आपको दिखाएंगे में चुले पर खाना गाउ में कैसे बनाया जाता है वो भी आपको दिखाएंगे अच्छे से प्राइब हो गया हल्दी डाल देते हैं यह गाउ में बनाया है हल्दी घर पे पानी डाल देते हैं इसमें पानी डाल देते हैं अच्छे साथ के मसल नमक डाल देते हैं अच्छे मसल डाल देंगे अच्छे से डाल देते हैं अच्छे साथ के अच्छे बनाया जाता है यह अच्छे से प्राइब हो गड़ाएंगे यह जो पापको तो जब तक मम्मियां पे मैली बना रही है तो नानी garden पे तुरी को काट रही हैिसके चिल के और निकाल रही है तो फिर बात ममि उपेश को ठुछा लगा देंगे और बना देंगे घहरथे soup जब तक मम्मियाखी बतायरी जब- तक तक मम्मियाखी बना रही जब तक तो इसमें डाल देते में आएगी जाख़ी एक आएगी ऑुच्छ। आएगी क्याना मुद्गित्स इसमें खजएगी सफच करेटी मुद्धित सुख़ी जृद्भाव झाल झाल जो थो मेगे बुझो हमारे मैगे बनके रेड़ी है अब नाष्टा कर लेते है सब लोग फिर हम बाद में सबजी बना के दिखाएंगे आपको है हमने कडाई रख दिया है गरम होने के लिए अब कडाई जैसे गरम हो गए हमने इसको प्राइब करके लेना है इसको हम फ्राइब करके ले लेते हैं फिर इसका बाद में तड़का लेंगे दे देंगे अच्छे से इसको फ्राइब करके ले लेते हैं तेल डालके अच्छे से फ्राइब करके ले लेते हैं फ्राइब हो गया है देख सकते हूं कितना पानी निकला ही नीची अब इसको निकाल देते हैं इसमें डालेंगे तेल आप इसमें डालेंगे जीरा जैसे हमारा तड़क रहा है वैसे हम डालेंगे इसमें लसन लसन मैंने कूट के लिए लिया हैं लसन अच्छे से यह फ्राइब हो रहा है इसमें डाल देंगे तमाटर दो तमाटर लें मैंने काटके बहुत बड़ा परिवार है अमारा घर पे अभी हम नहीं नहीं दिका सकते क्योंकि सब अपने अपने जॉब पर है बस हम यह छुट्टे पर आये हैं इसमें डाल देंगे हल्दी लाल मिर्ची पाउडर डाल देते हैं आप इसमें डाल देते हैं तुरी पराई डाल देते हैं मिक्स कर लेते हैं जाल देते हैं स्वाद के अमसार थोड़ा सा पानी डाल देते हैं पांस-दस मिनिट पकने देते हैं अच्छे से सबजी पक गई है हमारे इसमें डाल देते हैं मूफ अलिके कुटे हुए दाने बन के रेडी हो गया है हमारा सबजी बन कर देते हैं ग्यास को अब सब बन गया है एक चापाती भी नहीं दिखाया है आमने कर बनाई यह चापाती सब बनाएं सबजी दाल हो गया है आप सब मिलके खाना खा लेते हैं कर देते हैं